हेलो स्टूडेंट्स आज हम चैप्टर नंबर 5 करेंगे चैप्टर नंबर 5 कर जो एक्सरसाइज 5.7 है रिमेंडर्ट तीयोरिम की मज़़ से इस एक्सरसाइज इनके अंदर जो क्वेस्टिन जो एसक्सरसाइज के अंदर की फिक्टरिजेशन करनी है तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो क्वेस्टिन है वो एक्स क्यूब माइनस एक्स क्वेर माइनस 14 एक्स प्लस 24 है तो लिट हम क्या कर लेते हैं कि एफ ओफ एक्स इस एक्स क्यूब माइनस एक्स क्वेर माइनस 14 एक्स प्लस 24 अचा रिमेंटर तेoryum में हम ये करते हैं कि x डिफरेंट वेलbench लगाते हैं यानि एक्स इस डिकुर्ट टो प्लस माइनस वन लगा सकते हैं प्लस मायनस टू लगा सकते हैं प्लस माइनस ट्री and so on इस तरह کی वेलुज लगाते हैं यह प्लस लगाएंगे, f of x आके पास 0 आना चाहिए अगर उससे नहीं आरा तो –1 लगाएंगे इससे f of x आके पास 0 आना चाहिए इस तरह से डिफेरंट वेलुज हम उसको try करते, put करते जाएंगे और जससे result हमारे पास f of x 0 आता है वही x के values होती है जिसके लिए remainder आपके पास 0 होता है इसलिए इसको remainder theorem कहते हैं remainder हमारे पास हमेशे के लिए 0 आना चाहिए तो चले, let's start करते हैं कि 4 x is equal to 1 कर देते हैं तो f of 1 is equal to 1 q minus 1 square minus 14 into 1 plus 24 ठीक है? तो जब हम इसको solve करते हैं तो 1 minus 1 minus 14 plus 24 तो यह हमारे पास कुछ 8 answer आ रहा है जो कि not equal to 0 है तो इस तरह से 4 x is equal to x is equal to minus 1 लगा देते हैं तो यह f of minus 1 is equal to अब के पास आ जाएगा minus 1 का cube minus minus 1 का square minus 14 into minus 1 plus 24 इससे minus 1 आ रहे हैं और यह भी minus 1 होकी की minus यह और minus 1 का square plus 1 आता है तो minus 1 यह हो जाएगा minus minus plus 14 14 plus 24 तो इससे तो 38 36 आ रहा है not equal to 0 तो यह भी सही नहीं है 4 x is equal to 2 ले ले लेते हैं इसके चेक करते हैं तो यह f of 2 f of 2 is equal to f of 2 is equal to अब यह 2 cube minus 2 square minus 14 into 2 plus 24 तो इससे 8 minus 4 minus 28 plus 24 तो इससे 8 plus 24 minus 4 minus 28 तो यह हमारे पास आ जाएगा f of 2 जो आपके पास आ रहा है वो है 32 minus 32 is equal to 0 तो इसका मतलब भी हुआ कि f of x is equal to 2 यह value इससे remainder हमारे पास 0 आ जाएगा जो factor होना जो हो जाएगा therefore x minus 2 is a factor हो जाएगा is a factor ठीक है अब second factor निकालने के लिए हम क्या करते हैं कि इस जो polynomial है यह वाला जो question में है इससे first factor को divide कर देते हैं ठीक है to obtain the second factor डिवाइड एक्स माइनस टू दो पॉलिनामियल अबाव पॉलिनामियल बाई एक्स माइनस टू ठीक है तो यह वारा पास हाज जेका पॉलिनामियल आ रहा है एक्स क्यूब माइनस एक्स स्क्वेर माइनस 14 एक्स प्लस 24 डिवाइड बाई एक्स माइनस टू तो इसे हम एक्स अच्छा अब हम यह कर सकते हैं डिविजिन है कि इस एक्स को एक्स क्यूब बनाना है इस x को x cube बनाने के लिए हमने इसको किसी से multiply करना है x square से तो यह x cube हो जाएगा minus 2 x square हो जाएगा यह plus हो जाएगा यह minus यह cancel हो जाएगा तो 2 x square minus x square आपके पास आ जाएगा x square minus 14 x plus 24 अब हम उसको किसी से divide करते हैं plus x है क्योंकि x x square आ जाएगा ठीक है और minus 2 x हो जाएगा minus 2 x यह plus हो जाएगा यह minus इस तरह से यह भी cancel हो जाएगा minus 14 x plus 2 x तो minus 12 x हो जाएगा और plus 24 इस तरह से अब हम उसको किसी से । मैंने ट्वेल आएगास इस एक्स को वायनोस ट्वेल एक्स को मारे इसे मैंने ट्वेल्य करनें मैंने मायनने मैन joue प्लस विस हैं गैंसली यह कैंशाल saintchen that न तोसर्य जो फैक्टर आ रहे x minus 12 हो जाएगा ठीक है अब further हम इसको solve कर लेते हैं इसका third इसको भी further हम factorize कर सकते हैं क्योंकि ये quadratic equation है quadratic equation को breaking the middle term से उसको solve कर सकते हैं तो ये x minus 2 तो वैसे ही आजाएगा इसको ये देखें first and last two multiply करते हैं rough work में तो minus 12 x square आ रहा है अब कोई first middle term को break करना है इस तरह से कि जब आप 8 करो तो plus x आ जाए और जो multiply करो तो minus 12 x square आ जाए ठीक है तो हमारे पास plus 4 x है और plus minus 3 x है multiply कीजिए को minus plus minus 4 3 is out 12 x multiply by x x square ये चीज़ा गई ठीक है addition से plus x आना चाहिए तो 4 x minus 3 x plus x हो जाएगा ठीक है addition से middle term आना चाहिए ये या लड़ी हम questions कर चुके हैं और multiplication से minus 12 x square आना चाहिए तो ये हमारे पास इसको वो term आ रहे हैं वो 4 x हो 3 x आ रहे हैं तो ये x square और x की जगा plus 4 x minus 3 x और minus 12 ये question का हिस्सा है इस तरह से ये हमारे पास आ जाएगा further x minus 2 इन में से x common है x common है तो ये x plus 4 ले लेंगे minus 3 common है ये x plus 4 ले लेंगे ठीक है further ये x minus 2 और ये bracket से जो बाहर है उसको ये bracket के अंदर लगा देंगे x minus 3 और जो bracket के अंदर है x plus 4 ये हमारे पास finally answer आ गया x cube minus x square minus 14 x plus 24 ये जो question हो जाएगा इसके factorization x cube minus x square minus 14 x plus 24 is equal to x minus 2 x minus 3 और x plus 4 ये आपका answer आ गया ठीक है तो ये question जो है हमने इसको completely factorize कर दिया with the help of remainder theorem ठीक है जिसमें हम x की value 1 minus 1 plus 2 minus 2 और लेते हैं और इस तरह से question को solve कर लेते हैं अगला question हमरे पास है वो x cube minus 11 x square plus 36 x minus 36 तो इसके लिए भी let f of x is equal to x cube minus 11 x square plus 36 x minus 36 टीक है 4 x is equal to 1 के लिए चेक करते हैं तो ये हमरे पास हाज़ेगा f of 1 is equal to 1 cube minus 11 into 1 square plus 36 into 1 minus 36 इस तो से 1 minus 11 plus 36 minus 36 cancel cancel minus 10 इससे आ जाएगा ये दोनों कैंसल हो जाएगा minus 11 plus 1 minus 10 हो जाएगा जो किनाट equal to 0 है इसलिए ये value यहां पर इससे remainder जो हो 0 नहीं आएगा 4 x is equal to minus 1 लगा जेते हैं तो ये हो जाएगा f of minus 1 is equal to minus 1 का q minus 11 into minus 1 का square plus 36 into minus 1 minus 36 तो इससे minus 1 आ जाएगा minus 11 आ जाएगा minus 36 आ जाएगा और minus 36 तो इस सारी value minus में आ रही है minus 72 और minus 84 हो जाएगा minus 84 not equal to 0 तो इसलिए ये value भी fit नहीं आ रही है तो हम एक और value fit put कर देते हैं उसके अंदर 4 x is equal to 2 तो ये f of 2 is equal to 2 cube minus 11 into 2 square plus 36 into 2 minus 36 इसको जब हम solve करते हैं तो 2 का cube 8 आ जाएगा ये minus 11 multiplied by 4 plus 36 into 72 हो जाएगा और minus 36 अगर हम इसको ये 8 minus 44 plus 72 minus 36 तो 8 plus 72 is equal to 80 हो जाएगा और minus 44 minus 36 minus 80 हो जाएगा तो रिज़र हमारे पास finally 0 आ जाएगा तो इसलिए 2 की जो value है अगर हम x की value 2 लगा देते हैं तो इससे remainder हमारे पास 0 आएगा तो लहाजा x is equal to 2 तो जो therefore x is equal to 2 and x minus 2 is a factor हो जाएगा is a factor हो जाएगा टीक है second factor निकालने के लिए हमने क्या करना है कि x minus 2 को इससे divide करना है टीक है to find second factor या भी भी कर सकते कि to further factorize हम भी कर सकते है to further factorize डिवाइड अबाव पॉलिनॉमियद by x minus 2 तो अब हम क्या करेंगे कि x cube minus 11 x square plus 36 x minus 36 divided by x minus 2 टीक है तो अब यह x cube है यह x है इसको हम x square से multiply कर देंगे तो यह x cube बन जाएगा और यह minus 2 x square तो यह plus यह minus यह cancel हो जाएगे minus 10 हो जाएगा 10 x square minus 11 plus 2 minus 9 sorry minus 9 x square आपके पास आजाएगा plus 36 x और minus 36 अब यहाँ पे x है यहाँ x square minus 9 एक तो minus 9 से multiply कर देंगे की क्या minus 9 यहाँ पे 1 है तो minus 9 बन जाएगा 18 x हो जाएगा 18 x minus 36 ठीक है अब हम क्या करते हैं कि इसको यह x है यह 18 x है तो प्लस 18 से इसको multiply कर देते हैं तो 18 x minus plus minus minus 18 तो जाएगा तो जो नेक्स हो जाएगा अब उसको यह भी चीज हमारे पास आ रही है तो यह हमारे पास क्या हो जाएगी x minus 2 therefore यह x minus 2 एक फेक्टर आ रहे है दूसरा फेक्टर जाएगा x square minus 9 x plus 18 यह वाली है ठीक है अब हम further इसको जब solve करेंगे तो यह quadratic equation है breaking the middle term से कर लेते हैं तो यह breaking the middle term में 6 और 3 आ जाएगे ठीक है यह x minus 2 अपने जगह पर यह x square minus 6 x और minus 3 x जब आप 8 करो तो minus 9 x आ जाएगा multiply गर तो minus minus plus 6 3 जाए 18 x square तो 18 x square आपके पास आ जाएगा और plus 18 अपनी जगह पर आ जाएगा इस तरह से further हमारे पास आ रहे है x minus 2 और इस में से x कामल ले लेंगे तो x minus 6 बज़ जाएगा x minus 6 और minus 3 कामल ले लेंगे तो यह x minus 6 बज़ जाएगा इस तरह से तो यह x minus 2 और यह x minus 3 x minus 3 bracket से जबाहर है और जो bracket के अंदर है x minus 6 यह आपके पास अंसर आ जाएगा तो इसलिए हम उसको यह लिख सकते हैं कि x cube x cube minus 11 x square plus 36 x minus 36 is equal to हो जाएगा x minus 2 x minus 3 और x minus 6 यह आपके पास अंसर हो जाएगा तो यह question number next और बाकी इसके अंदर जो questions है बिल्कुल same method है कोई difference नहीं है same method और तक्रिवान expression तोड़े बहुत change है बाकी बाकी बास 1 minus 1 plus 2 minus 2 लगा सकते हैं उसके अंदर और इससे मैतर जाएगे सारे के सारे questions जो सौल हो जाएगे एलुआ